हमारे चैनल पे बहुत लोग बिहार के भी हैं, इसलिए कई लोगों की रिक्वेस्ट आई है कि बीपीएससी का जो सिक्सटी सिक्स वाला प्रीलिम्स है, मतलब छियासठवां जो बीपीएससी है, उसके लिए एक स्ट्रैटेजी बता दीजिए। देखिए, स्ट्रैटेजी में टाइम टेबल बताना ठीक नहीं होगा क्योंकि हर किसी की अपनी कैपेबिलिटी है, लेकिन लोगों का ये जानना है कि क्या रिसोर्सेज पढ़ के जाएं, क्या बुक्स पढ़ के जाएं, क्या करंट अफेयर पढ़ के जाएं कि पक्का पक्का बीपीएससी क्लियर हो जाए। तो देखिए, मैंने bpsc prelims दिया था सिक्सटी फोर्थ वाला, दिया तो था सिक्सटी फिफ्थ वाला भी, लेकिन सिक्सटी फिफ्थ वाले के टाइम पे मेरा मेंस का एग्जाम था यूपीएससी का, तो ठीक से तैयारी नहीं हो पाई। सिक्सटी फोर्थ वाला दिया था तो उसमें मुझे एक सौ चार नंबर आए थे, मेंस भी दिया था मैंने, और फिर इंटरव्यू का भी कॉल आया जो कि प्रोबेबली दिसंबर में होने वाला है। तो मैं आपको प्रीलिम्स के लिए बता देता हूँ कि क्या पढ़ें कि आप पक्का क्लियर कर लेंगे आराम से। देखिए, ये चीज़ मैंने ऑलरेडी एक चार्ट बना के, अच्छी सी इमेज बना के सेपरेटली आपके लिए डाली थी, वो सिक्सटी फिफ्थ के लिए मैंने तैयार किया हुआ था, लेकिन अब वो सिक्सटी सिक्स में भी रेलिवेंट है। तो ये मैंने डाला था T dot M E M E A B H I N A W Singh official पे, लेकिन कई लोग अब यहाँ नहीं पहुँच पाते क्योंकि यहाँ तो मेरे देखिए थर्टी टू हंड्रेड लोग हैं, लेकिन यू, आपके जो यूपीएससी पीएससी कॉरिडोर का यूट्यूब चैनल है वहाँ पे थर्टी वन थाउजेंड लोग हैं। तो कई लोगों को ये चीज़ मिस हो गई, तो अभी तक मैसेजेज आते हैं, यूट्यूब पे कमेंट आते हैं कि आपने बीपीएससी के लिए स्ट्रैटेजी नहीं बताया। तो ये स्ट्रैटेजी जो है बुक लिस्ट में आपको बता देता हूँ और समझा देता हूँ, तो आप इस चीज़ को इस चीज़ को देखिए, समझिए, और bpsc 66 में आप आराम से हंड्रेड एंड टेन मार्क्स वगैरह कुछ भी लेकर आइए ताकि आपका एग्जाम क्लियर हो जाए। इसी चैनल के अभिनव सिंह ऑफिशियल जो है उसी के चैनल के आप जब जाएंगे, आप फोटोज़ में जाएंगे तो फोटोज़ में आपको ये एक इमेज मिलेगी, है ना। ये जो इमेज है इसकी बात कर रहा हूँ। ये इमेज में आप देखिए मैंने पूरा जो है एक्सप्लेन किया हुआ है, सारे सेक्शन एक्सप्लेन किया हुआ है, तो मैं आपको इमेज खोल के अब सारी चीज़ें बताता हूँ। थोड़ा सा रिजोल्यूशन का इशू आएगा तो मैं इसको जूम करूंगा। देखिए ये सिक्सटी फिफ्थ के लिए बनाया था, तो आप उसको इग्नोर करके सिक्सटी सिक्स मान लीजिए, और ये जो ग्रुप का लिंक दिया हुआ है ये इग्नोर कर दीजिए, पहले कोई ग्रुप था वो अभी इनसिग्निफिकेंट है इन मामलों में। अब यहाँ पे मैंने सारे सिलेबस को पार्ट में डिवाइड कर दिया है। फिर आपको पता है बीपीएससी में एप्टीट्यूड के भी टेन क्वेश्चन आते हैं, तो उसके लिए भी एक अलग से सेक्शन बताया है। फिर आपको करंट अफेयर के लिए अलग से बताया है, और कई लोगों को क्या है टेस्ट सीरीज वगैरह के बारे में पूछना होता है, तो वो सारी चीज़ें मैं कवर कर लूंगा। देखिए बीपीएससी का पैटर्न का पहले ये बता दूं कि कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, वन फिफ्टी क्वेश्चन आते हैं, हर क्वेश्चन होता है आपके लगभग लगभग नहीं सॉरी एक नंबर का, तो one fifty marks one fifty question. UP PCS में क्या होता है, क्वेश्चन आपके कितने होते हैं वन फिफ्टी, लेकिन मार्क्स कितने होते हैं टू हंड्रेड होते हैं ना। दूसरा यूपीपीसीएस में निगेटिव मार्किंग भी आ गई है, लेकिन ऐसा ही आपके बीपीएससी में अभी तक नहीं हुआ है ना, नो निगेटिव मार्किंग और हर क्वेश्चन एक नंबर का, ठीक है। एक और चीज है, बीपीएससी में ऑप्शन आपके कितने होते हैं, बीपीएससी में आपके ऑप्शन ऑप्शन पांच होते हैं हर क्वेश्चन में ना। लास्ट वाला होता है ई, ई का मतलब either more than two of the above और नन ऑफ the above. उसमें भी मतलब कहें एक तरह से कहें तो ये छह ऑप्शन हो गए, क्योंकि ई में भी दो ऑप्शन इंक्लूडेड है, आइदर मोर देन वन और नन ऑफ the above.
That being said, BPSC में हिस्ट्री बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और दूसरा साइंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तीसरा करंट अफेयर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये तीन सेक्शन से भी कई कई बार एग्जाम क्लियर हो जाता है, लेकिन मैं आपको ऐसा नहीं कहूँगा आपको सारे सेक्शन पढ़ने चाहिए ऑब्वियसली। सबसे पहले हम हिस्ट्री की बात करेंगे तो देखिए हिस्ट्री में देखिए हर किसी को एक फाउंडेशन की जरूरत होती है। वो फाउंडेशन आपकी कहाँ से आएगी? वो फाउंडेशन चाहे तो आप तमिलनाडु की बुक पढ़ लें, हिस्ट्री वाली एलेवेंथ क्लास की क्रोनोलॉजी सेट हो जाएगी। अदरवाइज आप क्या करिए, ओल्ड एनसीईआरटी अगर पढ़ रखा है आपने तो वो पढ़ लीजिए, नहीं पढ़ा है तो तमिलनाडु पढ़ लीजिए। तो तमिलनाडु की क्लास इलेवन की हिस्ट्री, इससे आपकी मिडिवल और एंशिएंट की क्रोनोलॉजी सेट हो जाएगी। नहीं तो आप old NCERT R S Sharma, Satish Chandra वगैरह की जो होती है उसको कर सकते हैं। अगर किया है पहले तो, नहीं किया है तो तमिलनाडु इलेवन क्लास पढ़िएगा। यूट्यूब के मेरे यूपीएससी पीएससी कॉरिडोर के चैनल पे तमिलनाडु हिस्ट्री सर्च कर लीजिए, उसमें मैंने ऑलमोस्ट सारे चैप्टर कंप्लीट करा दिए हैं, नई वाली और पुरानी वाली तमिलनाडु मिक्स करके। दो चार चैप्टर बचे हुए आप खुद पढ़ लीजिए, क्योंकि मैं नया सीरीज अपने मेंस के बाद, यूपीएससी मेंस के बाद शुरू करूंगा तो वो जनवरी में आएगा। लेकिन इतने से होगा क्या? बिल्कुल नहीं, ये तो फाउंडेशन है। इसके साथ आपको देखिए न्यू एनसीईआरटी जो है उसका सिक्स सेवन एट क्लास तो करना पड़ेगा, क्योंकि अब नया जमाना चेंज हो रहा है, नई एनसीईआरटी करके जानी पड़ती है, भले आप ओल्ड करके जाएं। सिक्स सेवेंथ एट्थ, देखिए मैं twelfth class part one part two part three बोलता था यूपीएससी के लिए भी, लेकिन यहाँ नहीं बोला है ना। सिक्स सेवन एट क्लास की एनसीईआरटी पढ़ के चले जाइए हिस्ट्री की नई वाली। लेकिन इतने से नहीं होगा, आपको कॉम्पिटिशन लेवल पे चीज़ें करनी होंगी। ल्यूसेंट की जीके की आती है ना बुक, जिसमें कि आपके साइंस भी होता है, हिस्ट्री भी होती है, ज्योग्राफी भी होती है, पॉलिटी भी होता है, इकोनॉमिक्स भी होता है, सब कुछ होता है ना। ल्यूसेंट का जीके का लेटेस्ट एडिशन ले लीजिए। अगर हिंदी पढ़नी आती है तो हिंदी में लीजिए, क्योंकि हिंदी वाला अपडेटेड होता है, इंग्लिश वाले को उतने अच्छे से अपडेट नहीं करते। दूसरी बात, बीपीएससी के लिए हिंदी जानने की ऑलरेडी रिक्वायरमेंट है कि क्योंकि बीपीएससी के मेंस के सिलेबस में हिंदी का पोर्शन है जो क्वालिफाई करना पड़ता है, तो हिंदी में ही पढ़िए, अच्छा रहेगा। ल्यूसेंट की जीके की लेटेस्ट एडिशन। साइंस वगैरह में जो दिक्कत आती है तो टर्म जो है ब्रैकेट में दिए हुए रहते हैं, और बहुत दिक्कत हो रही तो इंग्लिश वाला ले लीजिए, उससे भी काम चलेगा, है ना। अब यहाँ पे मैंने क्या बोला, ल्यूसेंट की जीके की लेटेस्ट एडिशन, लेकिन मैंने उसको हिस्ट्री में डाला, तो हाँ, और लगभग साठ पेज की हिस्ट्री है वहाँ पे, या और ज़्यादा हो जो भी हो, उसमें modern history, medieval history, ancient history जो ल्यूसेंट में दिया हुआ है बहुत यूजफुल। अब कई लोग विद्वान हैं, बोलते हैं हम ल्यूसेंट नहीं पढ़ते, ल्यूसेंट तो ऐसे वैसे बुक है वगैरह वगैरह, लेकिन मैं कोई अलग से ल्यूसेंट की तारीफ नहीं कर रहा, लेकिन वहाँ पे फैक्ट्स जो हैं स्टेट के हिसाब से होते हैं, पीएससी के हिसाब से। आया था ना बिहार में Periplus of the Erythraean Sea किसने लिखा है, तो क्या था आंसर उसका, आज तक नहीं पता चला। ये बात ल्यूसेंट में थी, एनसीईआरटी में नहीं थी, तो हो गया। अब स्पेक्ट्रम पढ़ने की बिहार के लिए कोई जरूरत नहीं है, कोई इतनी डिमांड नहीं है, मेंस में भी कोई खास डिमांड नहीं है स्पेक्ट्रम की, बहुत बिहार स्पेसिफिक क्वेश्चन होता है। आप क्या करिए, स्पेक्ट्रम के लास्ट में कुछ टेबल डेटा में गवर्नर जनरल, वाइसराय वगैरह दिया हुआ ना, एक्ट वगैरह, उसको देख लीजिएगा एक बार, that's it. छोड़ के भी जाए स्पेक्ट्रम तो कोई बात नहीं है, लेकिन ल्यूसेंट की हिस्ट्री कर लीजिएगा। लेकिन इतने से होगा क्या? नहीं। अब आइए घटना चक्र पे। घटना चक्र वो बुक है जिसमें लगभग सारे स्टेट पीएससी के ऑलमोस्ट थर्टी साल के क्वेश्चन होते हैं, सारे के। घटना चक्र वो बुक है जिसके हिस्ट्री साइंस को अगर आप ठीक से पढ़ के जाएं तो आपको किसी भी स्टेट पीएससी में, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, गुजरात हो, राजस्थान हो, हरियाणा हो, है ना, पंजाब हो में भी, हम्म, उत्तराखंड हो, उत्तर प्रदेश हो, झारखंड हो, बिहार हो, कहीं भी आपको स्टेट पीएससी क्लियर करने में दिक्कत नहीं होगी अगर आप घटना चक्र की पूर्वावलोकन सीरीज करेंगे। पूर्वावलोकन मतलब सीइंग the past, past मतलब लगभग थर्टी साल के इसमें सारे स्टेट पीएससी के क्वेश्चन होते हैं। ये बुक अब इंग्लिश में भी आने लगी, तो not a problem in medium.
यहाँ से आप हिस्ट्री करके दो बार जाइए, दो से तीन बार, आपको बिहार में तकलीफ नहीं आएगी। वो तो नेशनल हिस्ट्री की बात हुई ना। What about state history? Bihar में स्टेट हिस्ट्री के भी अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं, वो मैं आपको नीचे नीचे बताऊंगा। यहाँ पे देखिए, बिहार हिस्ट्री के लिए आप क्या करिए, हिंदी में एक बुक आती है, इंग्लिश में नहीं आती, इम्तियाज अहमद की, वहां पे बिहार की जो हिस्ट्री दी हुई है बहुत यूजफुल है, उससे आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अगर आपको बिल्कुल हिंदी नहीं आती तो क्राउन पब्लिकेशन ले लीजिए, या फिर आजकल केबीसी नैनो भी चल रही है, वो भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब कुछ लोग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं जिनको पूरे जो है पहाड़ तोड़ना है, माउंट एवरेस्ट जाना है, तो आप एनसीईआरटी के ट्वेल्थ क्लास की part one two, part two, part three भी पढ़ लीजिए भाई, आपको बहुत मजा आने वाला है। अगर आपको लगता है कि नहीं मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ना है तो पूरा स्पेक्ट्रम पढ़ डालिए। ऐसे मैंने स्पेक्ट्रम कंप्लीट करा हुआ लाइव लेक्चर में, तो देखना चाहे तो वहां से देख सकते हैं। उसका फायदा ये है कि बहुत अच्छा डिस्कशन, आपको चीज़ें याद रह जाती हैं। अदरवाइज स्पेक्ट्रम तो हर कोई पढ़ लेता है, याद कहाँ होता है। अब बहुत लोग हैं, बहुत ऊपर के लोग हैं, विद्वान लोग हैं, पीएचडी करनी है तो बिपिन चंद्रा पढ़ लीजिए स्पेक्ट्रम की जगह, आपकी मर्जी है। बिहार में ज्योग्राफी का जहां तक इंपॉर्टेंस है तो आपका एनसीईआरटी क्लास इलेवन और ट्वेल्व पढ़ के चले जाइए, आपको दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगेन ल्यूसेंट की जो जीके की बुक बताई थी तो वहां से भी ज्योग्राफी पढ़ी, क्यों? क्योंकि सबसे ऊंचा पहाड़, सबसे बड़ी नदी है ना, सबसे ऊंचा झरना, ये सब बिहार के फेवरेट क्वेश्चन होते हैं। उसका सारा लिस्ट आपको ल्यूसेंट की ज्योग्राफी वाले सेक्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ एटलस ले लीजिए, ओरिएंट ब्लैक स्वान या ऑक्सफोर्ड का, कुछ लोकेशन वगैरह वर्ल्ड की माइन वगैरह पूछते हैं, ऑस्ट्रेलिया की कौन सी माइन है फेमस गोल्ड के लिए, ऐसे क्वेश्चन पूछता है बिहार। बिहार की ज्योग्राफी के लिए आप जो है स्पेशली क्राउन पब्लिकेशन इंग्लिश में और इम्तियाज अहमद हिंदी में पढ़ सकते हैं, या फिर केबीसी नैनो भी पढ़ सकते हैं, नो इशूज। साइंस का भी इंपॉर्टेंस बीपीएससी में बहुत ज़्यादा है, ट्वेंटी क्वेश्चन आसपास जो होते हैं वन फिफ्टी में साइंस के ही होते हैं। हिस्ट्री तो चली जाती है थर्टी टू फोर्टी, लेकिन साइंस के भी जो है बीस पच्चीस क्वेश्चन हो जाते हैं। साइंस का क्वेश्चन जो है बिहार का ये खासियत है, यूपीपीसीएस जैसा टफ नहीं होता, ईजी होता है। तो ल्यूसेंट के जीके की बुक में जो साइंस सेक्शन है ना, मैंने तो उतना ही किया था, सारे सॉल्व कर दिए थे मैंने ट्वेंटी। लेकिन अगर आपने घटना चक्र पढ़ा हुआ है या टाइम है, आराम से घटना चक्र पूरा अवलोकन का साइंस पढ़ के चले जाइए तो उसको आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैंडेटरी नहीं है। लेकिन अगर आप घटना चक्र का पूर्वावलोकन का साइंस भी पढ़ लेंगे तो आपका सोने पे सुहागा हो जाएगा। नेक्स्ट चले आइए इकोनॉमिक्स में। इकोनॉमिक्स में तो बिहार वगैरह में डेटा इंपॉर्टेंट होता है, कुछ खास नहीं है। इंडियन इकोनॉमी के लिए आप एनसीईआरटी का इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट बुक है ना, और जो मैक्रो इकोनॉमिक्स, ये तो मैंने यूपीएससी के लिए भी बताया, यूपीएससी के लिए भी, ये दोनों बुक पढ़ लीजिए। इसके अलावा बिहार के लिए बहुत लोग, मतलब एक जो भी स्टेट पीएससी के लिए जो लोग पढ़ते हैं खास करके, तो शंकर गणेश पढ़ सकते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा कि श्रीराम बुक पढ़ लीजिए कॉन्सेप्ट के लिए, ना भी पढ़े तो कोई बात नहीं है, आपकी मर्जी है, कहीं से पढ़ लीजिए, स्टैटिक पार्ट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ल्यूसेंट का इकोनॉमिक सेक्शन देख रहे हैं ना, उसमें जो ओनली स्टैटिक पार्ट है वही करके जाइए, क्योंकि डायनामिक तो चेंज होता है। तो ल्यूसेंट का जीके का बुक का जो स्टैटिक सेक्शन अगर आप पढ़ेंगे ना तो आपको मिला जुला के दस बीस पेज पढ़ना होगा। उसमें क्या होता है, इंडिया में पॉवर्टी कौन मेजर करता है, है ना, कौन से सेंसस में जो है ऐसे हो गया था वैसे हो गया था, ये सारी चीजें जो है इकोनॉमी के सेक्शन में आपको मिल जाएंगी ल्यूसेंट के जीके में, और वही सब बिहार के लिए इंपॉर्टेंट होता है। पास्ट ईयर का टेन ईयर का पेपर देख लीजिए ना, आपको पता चल जाएगा। लेकिन बिहार में अगेन बिहार के क्वेश्चन बहुत होते हैं, it's not like UPPCS, UPPCS में यूपी के क्वेश्चन बहुत कम होते हैं, बिहार में अच्छा खासा होता है। तो बिहार का जो इकोनॉमिक सर्वे आएगा इस साल का, जो कि ऑलरेडी आ चुका है, आप उसको जो उसको इंट्रोडक्शन वाला चैप्टर है ना वो बस देख लीजिए, उसमें कुछ डेटा जो होती है इंपॉर्टेंट कर लीजिए। बाकी यूट्यूब पे कई लोग जो है बिहार के इकोनॉमी के करंट अफेयर वगैरह पढ़ा रहे हैं, उनको फॉलो करिए। हम लोग बिहार का कुछ नहीं करा रहे हैं तो आप उनको फॉलो कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
अब चले आइए पॉलिटी पे, जो आप यूपीएससी के लिए करके जाते हैं पॉलिटी वही करना है। पॉलिटी में ओनली लक्ष्मीकांत, नथिंग एल्स। किसी की पॉलिटी बहुत वीक है तो अब वो घटना चक्र से कर ले या लूसेंट से कर ले, उसकी मर्जी है, लेकिन लक्ष्मीकांत पढ़िए ना, लक्ष्मीकांत पढ़िए यार। लक्ष्मीकांत पढ़ने के बाद आपको पॉलिटी में बिहार में कोई दिक्कत नहीं आएगी। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि करंट अफेयर कहाँ से करना है। देखिए जीके टुडे का मंथली मैगजीन आता है, सेवन टू एट मंथ्स कर लीजिए और एक महीने पहले क्वेश्चन सेट हो जाता है तो एक महीना छोड़ दीजिएगा, मतलब दिसंबर में एग्जाम है लास्ट में अगर, तो दिसंबर का करंट अफेयर मत पढ़िएगा जीके टुडे से। बाकी सात से आठ महीना आप जीके टुडे का मंथली मैगजीन कर लीजिए। ओके, अब वो मंथली मैगजीन क्या है, बल्कि है, टाइम लगता है, अगर आपसे वो नहीं हो रहा है तो जीके टुडे के ही मैं विथ रिस्पेक्ट बोलूंगा, जीके टुडे के यूट्यूब चैनल पे चले जाइए, वहां पे जो पढ़ा रहे हैं तो दस एमसीक्यू डेली का जो एमसीक्यू आता है वो करवाते हैं। उनकी खासियत ये है कि वो दस एमसीक्यू नहीं करवाते, उसके आगे पीछे जो है फॉरवर्ड बैकवर्ड लिंकेज करके, अब जैसे वो सूरत पढ़ा रहे हैं, सूरत की कोई न्यूज आ गई तो वहां से वो सूरत से रिलेटेड पांच न्यूज और आपको रिवाइज करा देंगे। तो उनका रिवीजन का स्ट्रेटजी बड़ा अच्छा है, I am really impressed. तो उनके वो जो सात आठ महीने का अगर आप एमसीक्यू कर लें, डेली एमसीक्यू बोल रहा हूं, तो वो भी जो है अच्छा खासा होगा। बैकवर्ड करिएगा, मैंने जब बनाया था तो पिछले बार के हिसाब से था तो जून जुलाई जून में बोल रहा था। अभी आप क्या करिए, नवंबर से स्टार्ट करिए, नवंबर के बाद अक्टूबर करिए, है ना, और उसके बाद क्या होगा, सितंबर करिए, ऐसे करके चलिए। अभी नई नई चीज जो है, एक स्पीडी भी काफी न्यूज में है, तो स्पीडी का करंट अफेयर आता है। आप जीके टुडे के साथ स्पीडी को भी पढ़िए, क्योंकि दो सोर्स से करके जाना पड़ेगा। तो, तो जीके टुडे के साथ क्या करिए, जीके टुडे का मैंने क्या बोला है, एमसीक्यू बोला है। और अगर आपको बहुत टाइम है, मंथली ऑलरेडी कर रहे हैं, तो आप जो है सात आठ महीने का मंथली कर लीजिए, अदरवाइज सात आठ महीने का आप क्या करिए, उनका एमसीक्यू कर लीजिए, लेकिन यूट्यूब चैनल से बोल रहा हूं, अलग से करोगे तो याद नहीं होगा। स्पीडी का करंट अफेयर जो आता है आप उसको साथ में करिए, पतली सी बुक है, कोई दिक्कत नहीं, जो अपडेटेड वाली आएगी वो वाली। नब क्या है, यहाँ पे घटना चक्र का एक दृष्टि करके मैगजीन आता है ना, जो आप यूपीपीसीएस के लिए भी पढ़ते हो, वो मैगजीन इतनी अच्छी होती है, पूरे एक साल का करंट अफेयर होता है कि वो बिहार के लिए भी बहुत यूजफुल है। तो आपके पास तीन सोर्सेज हो गए, तीनों करने क्या नहीं। आप क्या करिए कि स्पीडी के साथ जीके टुडे मिक्स कर लीजिए, या फिर जीके टुडे के साथ दृष्टि मिक्स कर लीजिए, है ना, दोनों में से कोई एक रहेगा, दृष्टि और जीके टुडे में से कोई एक रहेगा, उसके साथ आप किसी एक को, किसी एक के साथ स्पीडी को मिक्स कर लीजिए। तो ट्रायंगल बनाना, फिर से ट्रायंगल बना दे रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं, एक सेकेंड। ट्रायंगल कैसे बन रहा है आपका, एक तरफ मैंने क्या आपको बताया, दृष्टि की मैगजीन बताई ना, तो ये हो गई आपकी सॉरी दृष्टि की मैगजीन, ठीक है। एक हो गया जीके टुडे का एमसीक्यू, और तीसरा क्या मैंने आपको बताया, स्पीडी बताया। तो आप ऐसे ट्रायंगल बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से आपको दृष्टि और जीके टुडे मैंडेटरी है, अब उसके साथ आप स्पीडी किसी एक के साथ मिक्स करके दो सोर्सेज से पढ़ लीजिए, आपका काम हो जाएगा। बैकवर्ड करना है, नवंबर अक्टूबर सितंबर ऐसे करना है। लेकिन बस इतना ही नहीं होता, बिहार का भी करंट अफेयर आता है और अच्छा खासा आता है, सात आठ दस क्वेश्चन आ जाते हैं। तो उसके लिए यूट्यूब पे कई लोग हैं जो बिहार का करंट अफेयर बना रहे हैं। अदरवाइज अफेयर्स क्लाउड देख लीजिए। अदरवाइज एक और चीज आई है रिसेंटली, केबीसी नैनो ने भी बिहार का करंट अफेयर करके बुक पब्लिश करना शुरू किया और बहुत यूजफुल है। लास्ट टाइम भी क्वेश्चन वगैरह आए थे, तो केबीसी नैनो का जो बिहार का करंट अफेयर का बुक है वो देख लीजिएगा। अफेयर्स क्लाउड के अलावा आपके देखिए और भी कुछ हैं जो बैंक वगैरह के एग्जाम की तैयारी कराते हैं, उनका भी आता है, वहां से भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कहीं से कर लीजिए यार, बिहार का करंट अफेयर कहीं से कर लीजिए। यूपी पीसीएस के लोग बहुत परेशान होंगे कि एनवायरमेंट और इकोलॉजी के लिए तो हम लोग घटना चक्र करके जाते हैं यूपी पीसीएस में। देखिए वो इसलिए है कि वहां पे एसीएफ को भी जोड़ दिया, फॉरेस्ट्री का भी एग्जाम जोड़ दिया, जस्ट लाइक यूपीएससी में जैसे जोड़ दिया है इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज को। तब से जो है एनवायरमेंट और एग्रीकल्चर के क्वेश्चन बढ़ चुके हैं ना। लेकिन अब ऐसा नहीं है, बिहार में ऐसा नहीं है। I mean तो बिहार के लिए आप एनवायरमेंट और एनवायरमेंट भी अलग से नहीं करोगे, कल्चर वगैरह भी अलग से पढ़ के नहीं जाओगे कि नितिन सिंघानिया पढ़ रहे हैं ये सब, नो, कोई जरूरत नहीं है। हिस्ट्री में जितना पढ़ा था उतना मैं कल्चर जितना आ गया ठीक है। एनवायरमेंट जितना आप ज्योग्राफी में पढ़ोगे ना उतना इंपॉर्टेंट है, उतना ही काफी है। अब दस क्वेश्चन एप्टीट्यूड के आते हैं। एप्टीट्यूड देखिए बहुत ईजी आता है, आप कोशिश करिए कि दस में आपके दस मार्क वहां पे आ जाएं ताकि आप आराम से क्वालिफाई कर दीजिए। तो 62, 63, 64 और अब 65, चार पेपर करके जाइए, उससे पैटर्न पकड़िए और उससे रिलेटेड जो भी बैकग्राउंड चीज होगी समझने की होगी वो बैंकर्स अड्डा वगैरह पे देखिए, यूट्यूब पर देख लीजिएगा। ये ग्रेड अप, ग्रेड अप से मुझे याद है, ग्रेड अप की ही बिहार की करंट अफेयर की भी मैं बात कर रहा था, तो ग्रेड अप का कर सकते हैं, केबीसी नैनो का कर सकते हैं, या कोई यूट्यूब चैनल से कर सकते हैं आप बिहार का करंट अफेयर। ओके, तो एप्टीट्यूड आप क्या करिए, दस पिछले मतलब 62, 63, 64, 65, चार साल हो गया, चार साल का 40 क्वेश्चन हो गया एप्टीट्यूड का। वो 40 क्वेश्चन समझ लीजिए, उनका सेक्टर समझ लीजिए कि वो क्या से था, प्रॉफिट लॉस से था, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन था, या सिंपल लॉजिकल रीजनिंग थी। उसके हिसाब से बैंकर्स अड्डा, ग्रेड अप वगैरह का वेबसाइट है और उनके जो है यूट्यूब चैनल है, वहां से वो पोर्शन पढ़ लीजिए और फिर आपको दिक्कत नहीं आएगी, है ना। अब कई लोग पूछते हैं कि टेस्ट सीरीज लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। देखिए जरूरत नहीं है, आप क्या करिए, लास्ट पांच से छह साल और आपको बहुत मजा आ रहा है तो दस साल का पेपर कर लीजिए बीपीएससी का। ये सारे पेपर जो है ग्रेड अप पे बहुत अच्छे से सॉल्यूशन के साथ डाले हुए हैं और अपना स्कोर आप जो है हिस्ट्री में, साइंस में, एप्टीट्यूड में, पॉलिटी में और जो बिहार स्पेशल क्वेश्चन आ रहे हैं उसमें ऑप्टिमाइज करिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, है ना। अगर किसी को इतने से मन ना भरे तो स्पर्धा पब्लिकेशन है, जमशेदपुर वगैरह की पब्लिकेशन है, उनका बुक आता है, ये आपको रेलवे स्टेशन पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ये रही पूरी बिहार की स्ट्रेटजी। मुझे नहीं लगता कि ये करने के बाद आपको बिहार क्वालिफाई करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, दिक्कत आएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी मेरे हिसाब से। तो आप इसको फॉलो कर लीजिए। और अगर आपको ये डाउनलोड करना है तो आप जो है आराम से अभिनव सिंह ऑफिशियल पे चले जाए, वहां से डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ से है ना, ये वाले से A B H N I W Singh official से। That's it. अगर आपको बिहार के बारे में और कोई क्वेश्चन हो तो आप यहीं पे यूट्यूब में ही कमेंट करके बता दीजिए, क्योंकि मैं आप टेलीग्राम पे जो है मैसेजेस नहीं ले पा रहा, it's overloading. सो यहीं पे आप कमेंट कर दीजिए, मेरी टीम रिप्लाई कर देगी या मैं रिप्लाई कर दूंगा, आपको कहीं अकेला नहीं छोड़ा जाएगा। चलिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बीपीएससी के लिए ऑल the best.